हेलो गाईज, वेलकम बेक तो माई यूटूब चैनल, तो गाईज टोड़े आउड़ाग तो डिस्कूर्स अबाउट इडियम से इडियम से फ्रेजर्स का तेरवाँ एपसोड है, आप लोग से मेरे रिक्वेस्ट है कि आप लोग कॉपी एंड पैन ले जिएगा और जो भी मैं इस वीडियो के माधियम से आप लोगों को पढ़ाऊंगा, प्लीस नॉट इडाउन, आज की वीडियो बहुत ही बैतर होने वाली है, जो अपकमिंग एक्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिट होगी, आप लोगों के लिए जो भी सुडेंट कंपुटेटी एक्जाम की प तो फ्रेंट्स हमारा जो पहला इडियम से है, पुट आप टू, पुट आप टू का मलता है उक्साना, किसी को उक्साना, फॉर एक्जामपल देखिए बटा, राइट, फॉर एक्जामपल है फ्रेंट्स, फूट यू अप टू दिस मिस्चैब, कि तुमें इस सैतानी या सर के लिए किसन कौन उक्साता है, या किसने उक्साया, कि हूँ, पुट यू आप टू इस मिस्चैब, तुमें इस सैतानी के लिए कौन उक्साता है, I hope you understand, next idiom से फ्रेंट्स हमारा, पुट आप विद, पुट आप विद का मलता है बर्दास्त करना या सहन करना, राइट, पुट आप विद का मलता है बर्दास्त करना या सहन करना, for example है, how do you put up with that kind of noise होल दे, means आप उस प्रकार का सोर सरावा पूरे दिन कैसे बर्दास्त करते हो, I hope you understand, next idiom से फ्रेंट्स हमारा, that's very very important for you guys, rat letter day, rat letter day का मलता है स्वार्ण निम दिन, या स्वार्ण दिन, means बहुत सुन्दा डे, बहुत महत्तपूर्ण दिन, right, for example देखे, August 1947 is a rat letter day in Indian history, means August 1947 का जो दिन है हमारे देश के लिए हमारी Indian country के लिए हिस्ट्री में स्वार्ण दिन कहलाता है, कि August 1947 is a rat letter day in Indian history, हमारे जो इंडिया के इत्यास में, August 47 का जो दिन है, बहुत स्वार्ण दिन है, महत्तपूर्ण दिन है, I hope you understand, next idiom से फ्रेंट्स हमारा, right here, right here का मलता है, इसी जगो, right here का मलता है, इसी जगो, for example देखे, friends, see me right here, at this shop, after half and half, कि मुझे इसी सौप पे आदे घंटे में मिलना, I hope you understand, next idiom से फ्रेंट्स हमारा, right now, right now का मलता है, इसी समय या इसी बक्त या बिलकुल अभी, getting friends, for example देखे, let us do it right now, let us do it right now, कि इसे हमें अभी करने दो, या इसी समय करने दो, I hope you understand, so friends, आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए 5 idioms पढ़ाई हैं, जो upcoming exam में आने वाली हैं, और पहले भी आ चुकी हैं, जब भी आपकी exam में, competitive exam में, idioms और phrases आते हैं, तो आप लोग थोड़ा बहुत confused हो जाते हैं, और इसी के लिए मैंने आप लोगों के लिए एक series start किया है, जो हमारा episode के नाम से है, यह आपका आज का 13 episode है, और जिसमें आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, 5 idioms हैं, so friends, यदि आप लोगों को मेरी वीडियो पसं सब्सक्राइब कीजिएगा, उसकी बगल में बैल आइकर उसे जुरूब पैस कीजिए, because जो आने वाली वीडियो है, उसकी नोटिकेशन आप तक पहुंच जाएगी, so friends, comments वाक्त में, comments करना ना भूलेगा, so well friends, मिलते एंगली वीडियो में, till then nice meeting to you, thank you very much, keep practicing, जै हिन जै वार